हेलो फ्रेंड्स आज मैं आप लोगों के साथ gajar ka hlwa की रेसिपी शेयर करूंगी। इसे बनाना बहुत ही आसान है और खाने में ये बहुत ही टेस्टी लगता है। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। और दोस्तों, रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Gajar ka hlwa बनाने के लिए मैंने यहाँ पे आधा केजी गाजर लिया है। सबसे पहले हम गाजर को अच्छी तरह से साफ़ कर लेंगे। तो इसके ऊपर वाले स्किन को हमें हल्के हल्के हाथों से पील करना है ताकि जो भी इसके रेशे हैं वो निकल जाए। तो यहाँ पे मैं चाकू से इसे पील कर रही हूँ। एकदम हल्के हाथों से इसे साफ़ करना है ताकि ज़्यादा स्किन इसके ना निकले। तो इस तरीके से हमें गाजर को साफ़ कर लेना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने सारे गाजर को साफ़ कर लिए हैं और फिर हम इसे ग्रेट कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने ग्रेटर लिए हैं। आप चाहे तो मोटे दाने वाले ग्रेटर का यूज कर सकते हैं या फिर छोटे दाने वाले ग्रेटर का यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने छोटे दाने वाले ग्रेटर लिए हैं। सबसे पहले हम गाजर के हेड वाले पार्ट को कट कर देंगे और फिर हम इसे ग्रेट करेंगे। तो यहाँ पे चाकू से इसे कट कर दे और फिर इसे ग्रेट कर लें। इसी तरीके से हमें सारे गाजर को ग्रेट कर लेना है। Gajar ka hlwa बनाने में टाइम लगता है, लेकिन खाने में ये बहुत ही टेस्टी लगता है। तो इसी तरीके से आप सारे गाजर को ग्रेट कर लें। यहाँ पे मैंने सारे गाजर को ग्रेट कर लिए हैं और ये मैंने आधा कप चीनी लिया है। आप चाहे तो इससे कम भी चीनी का यूज कर सकते हैं। दो से तीन टेबल स्पून हम घी लेंगे। एक गिलास मैंने यहाँ पे दूध लिया है और ये मैंने कुछ ड्राई फ्रूट्स लिए हैं। आप अपनी पसंद के ड्राई फ्रूट्स ले सकते हैं। तो अब हम हलवा बना लेंगे। हलवा बनाने के लिए मैंने यहाँ पे कढ़ाई रखा है गर्म होने के लिए। इसमें हम दो से तीन टेबल स्पून घी ऐड करेंगे। तो यहाँ पे हम ज़्यादा घी का यूज नहीं करेंगे, दो से तीन टेबल स्पून ही यूज करेंगे। और फिर हम इसमें ड्राई फ्रूट्स को थोड़ा सा भून लेंगे। तो यहाँ पे मैंने काजू लिए हैं, बादाम लिए हैं और किशमिश लिए हैं। आप अपनी पसंद के ड्राई फ्रूट्स इसमें ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे सारे ड्राई फ्रूट्स को डाल दे और इन्हें हल्का सा गोल्डन होने तक भून लें। तो यहाँ पे हम गैस के फ्लेम को मीडियम रखेंगे और इसे गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेंगे। यहाँ हमने ड्राई फ्रूट्स को भून लिया है, अब हम इसे निकाल लेंगे। तो इसे छन्नी से आप निकाल लें और फिर हम इसी घी में गाजर ऐड करेंगे। तो यहाँ पे इसी घी में हम गाजर को ऐड कर देंगे और गाजर को भी हम 20 से 25 मिनट तक भून लेंगे। तो यहाँ पे आप जैसे ही गाजर को इसमें ऐड करेंगे इसका कलर चेंज होने लगेगा। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं इसका कलर चेंज हो रहा है। तो इसी तरीके से हमें 20 से 25 मिनट तक इसे भून लेना है। तो इसे हम सबसे पहले कवर कर देंगे थोड़ी देर के लिए, फिर हम बीच-बीच में इसे चलाते रहेंगे। तो यहाँ पे गाजर को कवर कर दे और इसे पकने दें।
10 मिनट के बाद हम गाजर को चेक कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं गाजर का कलर पहले से काफ़ी चेंज हो चुका है। तो अब हम इसे ढक के नहीं पकाएँगे, अब हम इसे ऐसे ही भूनेंगे। तो इस ऐसे ही इसे 20 से 25 मिनट तक हमें भून लेना है। तो थोड़ी थोड़ी देर के बाद ऐसे ही हम इसे चलाते रहेंगे और इसे भूनते रहेंगे। तो लगभग हमें 25 मिनट तक ऐसे ही इसे भूनना है। 20 से 25 मिनट बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं गाजर का क्वांटिटी काफ़ी कम हो चुका है पहले से और ये काफ़ी अच्छे से पक भी चुका है। तो अब हम इसमें दूध ऐड करेंगे। तो इसे थोड़ी देर भूनने के बाद आप इसमें दूध ऐड कर दें। तो यहाँ पे गैस के फ्लेम को हम लो रखेंगे और फिर हम इसमें दूध ऐड करेंगे। तो यहाँ पे दूध ऐड कर दें। अब दूध को गाजर के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे इसे अच्छे से मिला लें। Gajar ka hlwa कई तरह से बनाया जाता है। कंडेंस milk के साथ बनाया जाता है, मावा के साथ बनाया जाता है। यहाँ पे मैंने प्लेन दूध के साथ बनाया है। तो अब हम इसे ढक के 20 मिनट तक पकाएँगे। तो यहाँ पे गैस के फ्लेम को मीडियम रखें और इसे पकने दें। बीच बीच में हम गाजर के हलवे को चेक करते रहेंगे। तो यहाँ पे इसे एक बार मिक्स कर ले ऐसे। तो यहाँ पे हमें टोटल इसे 20 मिनट तक पकाना है। तो यहाँ पे इसे मिक्स करने के बाद फिर वापस से हम इसे कवर कर देंगे और फिर इसे दोबारा हम 20 मिनट तक पकने देंगे। तो यहाँ पे इसे कवर कर दें और गैस का फ्लेम हमने यहाँ पे मीडियम रखा है। 20 मिनट के बाद हम इसे चेक कर लेंगे फिर से। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं गाजर जो है अच्छी तरह से पक चुका है दूध में। तो अब हम इसमें चीनी ऐड करेंगे। तो यहाँ पे आधा कप चीनी ऐड कर दें। आप अपने टेस्ट के अनुसार चीनी ऐड कर सकते हैं। और फिर हम इसे मिक्स कर लेंगे। गैस के फ्लेम को हम यहाँ पे मीडियम ही रखेंगे और यहाँ पे इसे अच्छी तरह से मिक्स कर ले और फिर हम यहीं पे ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे भुना हुआ ड्राई फ्रूट्स ऐड कर दे। यहाँ पे हमने काजू, किशमिश और बादाम ऐड किया है। आप अपनी पसंद के ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हैं। ड्राई फ्रूट्स ऐड करने के बाद फिर से इसे अच्छे से मिला ले और फिर हम इसे कवर करके 10 से 15 मिनट तक पकने देंगे। तो यहाँ पे हम इसे कवर कर देंगे और 10 से 15 मिनट तक इसे लो फ्लेम में पकने देंगे। बीच बीच में हम हलवे को चेक करते रहेंगे। तो यहाँ पे हमने बीच में इसे चेक कर लिया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पहले से काफ़ी पक चुका है। ध्यान रहे गैस के फ्लेम को हमें यहाँ पे लो रखना है। तो हम इसे लो फ्लेम में ही पकाएँगे।
तो यहाँ पे हम इसमें इलायची का पाउडर ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे हाफ टी स्पून इलायची पाउडर ऐड कर दें और इसे भी हम मिक्स कर लेंगे। तो पाँच मिनट तक हम इसे और भूनेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं gajar ka hlwa बनके बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो यहाँ पे हम इसे सर्व कर लेंगे। तो ये लीजिए, gajar ka hlwa बनके बिल्कुल रेडी हो चुका है। gajar ka hlwa बनाने में आधे से एक घंटा भी लग जाता है। तो दोस्तों, इसे बनाने में टाइम तो लगता है, लेकिन खाने में ये बहुत ही टेस्टी लगता है। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में नई रेसिपी के साथ।